हुआ कि नमसकार थोस्तों एक बार थीवागत आपका आपके चैनल लाई उम्म में जैसा कि आप सभी को पता है मॉर्णिन में इसमारी ग्लास होती है वह हिंदी व्याकन रियूनिक में आपकी डास र्वाजस्थान जिक्के क्योत्ति है वो विखिश के लिए राजस्तान हाई कोड ग्रूप डी के लिए तो अगर बात करें हिंदी व्याकण के बारे में अब से पहले आपकी 23 क्लास से कंप्लिट हो चुकी है आज ही आपकी कौन सी क्लास है 24 क्लास है और इसमें आज क्या हम 40 क्यूशन करेंगे हिंदी व्याकण के तो हिंदी व्याकण के 40 क्यूशन है वो आपके क्या है सबी टोपिक में से होंगे जो भी आपका राजस्तान हाई कोड गूरूप डी का सलेबस है उसके अकॉर्डिंग के आपका ये पेपर है पूरा उसी पे बेस है तो आज आपको क्या पेपर करने में मजाने वाला है क्योंकि रोजाना आपकी क्यावें पांच-पांच क्यूशन के जोड़े बनाता था फिर ऐसे करता था लेकिन आज आज आपको पेपर जैसा आपका पेड़न होता है उसी के कोडिंग आपको एक टेस्ट दिया हुआ है इसमें सारे क्यूशन रेमिक्स है पता नहीं कौन सा क्य से आजाए तो अब आपको क्या है करना है इस सेट को और आपको अपने कॉपी पेन अपने साथ लेके बेट जाना है चारिस तक गिंती लेखिलो और शुरू कर दो और उड़ा दो पेपर गो तो पेपर सुरू करने से पहले एक बार फिर सभी को गुड मॉर्निंग राम रा आपकी स्कीन पर आजुगा है आपको बतारा है कि निमर में से कौन सा यूगम सही है बताइए निमर में से कौन सा यूगम सही है एक तरफ आपको क्या दे रखा है सबत दे रखा है और साथ में आपको क्या संदी भी छेट दे रखा है यान संदी का पर गार दे रखा है तो तो इसमें आपको पांस सेगन ना टाइम आपको दे रखा है, पांस सेगन भी आपको गया सोल करने होते हैं, तो जिसने भी ओप्सन नमर B किया था बिल्कुल सेथ जवाब है, क्या है, विच्छेद है, वो क्या है, वेंजन संदी है, अगर बात करें, सवच्छन्द, तो पड़ी एक की मातरा दीखती है, वहाँ पे लगवक्या होता है, दिर्क संदी होता है, तो यहाँ पे क्या था, दिर्क संदी था, तो इसलिए एक रत हो गया, फिर देवेश सर्वे, देवेश सर्वे का क्या था, इसका यह यन संदी का उधान है, देवी पलस में एसका संद बिलकुर बिलकूर सही जवाब चारों आपके सामने हैं मताइब ज़वाब क्या होगा तो क्या हैगा इसमें आपको सही जवाब دेना है जिसने बी ऑप्सक्रणोर सी किया ता बिलकूर सही जवाब था परीपरस में छेद आएगा और ये कौन सा इसमें वो लग रहा था इसमें नियम लग रहा था संदी का जब वेंजन संदी में जब किसी भी सवर के साथ 6 वरण का मेल होते तो सवर और 6 के भी चै का आगमन हो जाता यानि आदा चै वो आ जाता है तो इस तरह से आपका उप्शन नमर भी बिलकूर सही जवाब है बढ़ते नेक्शन की और आपको बताना है निमर में से किस सब्द में वेंजन संदी है बताए निमर में से किस सब्द में वेंजन संदी है चारो उप्शन आपके सामनी आपको सही जवाब बताना है चारों option में से आपका जो सही जवाब हो आपको no down करना है जल्दी जल्दी उत्तर दें और आगे बढ़ें बहुत इंट्रेस्टेड होने वाला आज का इपेपर मज़ा आने वाला है तो इसे क्या आपको solve करते रहना है और आगे बढ़ते रहना है एक एक नमबर आपके लिए बहुत ही इपोर्टेड साबित होने वाला एक्जाम में तो आपको छोटी-छोटी बातों को ध्यान में रखते होए आगे बढ़ना है तो इसमें आपका option number D है वो बिल्कुर सही जवाब है एक वर तीन दोनों है यानि परतिश्टित और निशंग ये दोनों ही कौन सी है वेंजन संदी के उदान थे आपको बताना है जल्दी-जल्दी सोल करें इसको आगे बढ़ें क्या आएग 우리 आएगा इसमें तो इसमें जिसने भी option number A किया था अभी शिक्त आएगा इसमें अभी शिक्त ये सह है वो सह सट कौन में बदल जाएगा option number A आएगा इसमें बिल्कुर सही जवाब बढ़ते नेक सुन के और आपको बताना है निमन मैंसे किस विकलप में संदी विछेद गलत है बताए निमन मै आएगा इसमें राम पुलस में आयन राम आयन क्या ये गलत है बाकी क्या है भूप भूशन का क्या होता है भूश्ट पुलस में आयन होगा परमान का परपुलस में मान होगा मर्ण में क्या होगा मर्द पुलस में मैं होगा बिल्कुर सही है option number A था वो क्या था बिल्कुर स किसका उदार्ण है बताइए दिगंबर किसका उदार्ण है चार उप्षन आपके सामने सही जवाब दीजिएगा क्या ना चाहिए इसमें दिगंबर किसका उदार्ण है बताइए तो चार उप्षन में से आपका जो सही जवाब होगा उप्षन मड़ी आएगा इसमें एक मद दो दोनों यानि संदी का और समास का दोनों का क्या है ये उदार्ण है दिगंबर बढ़ते नेक्शन के और आपको बताना है निमन में से कौन सा उदार्ण बहु बिरी समास का है बताई ये निमन में से कौन सा उदार्ण बहु बिरी समास का है चार उप्शन आपके सामने आपको जो भी सेलगता उसका आपको जवाब दे रहा है क्या आएगा इसमें जल्दी जल्दी बताएं चार उप्शन में शे तो इसमें आएगा जिसने भी उप्शन नमर एक किया बिल्कुल सही जवाब है और अगर साथ ने आपने इसमें option number 1 की है वो क्या है बिल्कुल गरत जवाब है अगर आपने सहस्तर किया है और चंदर सेकर किया है तो बिल्कुल सही जवाब है option number D आएगा इसमें दूसरा और तीसरा दोनों क्या थे चंदर शेकरो सहस्तरक्ष है सहस्तरक्ष है वो क्या है दोनों ही बिलकुर सही थे तो अप्सन नमबर D आएगा इसमें नेक क्या है पदमासना सब्द में कौन सा समास है बताए पदमासना सब्द में कौन सा समास है चारो उप्षन आपके सामने है बताइए सही जवाब क्या होगा इसमें ज़र्दी ज़र्दी जवाब दें पदमासना सब्द में आपसे समास पूचा है जिसने भी उप्षन नमबर इसमें D किया था बिलकुर सही जवाब है बहु बिरी समास है इसमें पदमासना में बहु बिरी समास है बिलकुर सही जवाब बढ़ते नेक्शन के और आपको बताना है निमर में से कौन सा उधारण बहु बिरी समास का है बताए निमर में से कौन सा उधारण बहु बिरी समास का है चारो उप्शन में से आपको जो भी सेलेक्टा है उसको आपको सही जवाब देना है क्या आएगा इसमें बहुबरी समास का उदान पूछा था आपसे तो जिसने भी उप्शन नमबर क्या किया था A किया था, B किया था, C किया था बिल्कुर सही था, उप्शन नमबर D आएगा इसमें जिसने भी उप्शन नमबर D किया बिल्कुर सही जवाब है तो बढ़ते नेक्शन की और आपको बताना है कौन सा उदान बहुबरी समास का नहीं है बताए कौन सा उदान है वो बहुबरी समास का नहीं है तो इसमें आपका सही जवाब होगा option number B आएगा इसमें 100 का पूल है वो क्या है 22 स्मास का उधारन यह बाकी वकर तुंड है दिरेख बाई अंशुमाली यह तीनों थे 22 स्मास के उधारन बरते नेक्षिन के और आपको बताना है निमली खीत वाक्यों में से सुध वाक्यों के कौन सा है बताए निमली खीत वाक्यों में से सुध वाक्यों के आपसे पूछा है सही जवाब दीजिएगा क्या आएगा इसमें निमली खीत वाक्यों में से सुध वाक्यों के आपको बताना है बढ़ते नेक्सिल के और आपको बताना है महात्मा गांदी का देश सदेव अबारी रहेगा किस तरह की असुद्धी है बहुत यह स्टा क्रिशन आप से पूछा है महात्मा गांदी का देश सदेव अबारी रहेगा किस तरह की असुद्धी है इसमें वो आपको बताना है इसमें आना था देश सतेव मातमागान्दी का अबारी रहीगा, तो उल्टा पुल्टा कर दिया इसमें, तो Option C आये गा इसमें, बिल्कुर स्जाइजवाब बढ़ते नेक्षन के और, आपको बताना है निमल खित में से कौन सा वाक्य ऐसुद है, बताईए निमल खित में से क कौन सा वाक्य एसुद है चारो अप्षन आपके सामने है बताइए सही जवाब क्या होगा इसमें चारो अप्षन में से आपको बताना है सही जवाब क्या होगा क्या ना चाहिए इसमें एसुद वाक्य आप से पूचा है तो इसमें आएगा आपका ओप्षन नमबर ए आएग बताये किस करम में ऑलब परान धान धानी है बताइए ते इस , बताये ईए किस करम में ऑलब परान धानी है बताये 27 hele लास्ट यानि इससे पहले वाले संडे को आपकी क्लास होई थी सवर वेंजन की अगर वो जोईन की होगी तो आपको बहुत सारा बेनिफिट होने वाला है अगर नहीं किये तो एक बार उसको जुरूर देखें और उस पर जितने भी आपको टोपिक में आपको इपोर्टेट फेक्ट बताएं उनको अच्छी तैसे माइंड में बिठा लेना तो आपका क्या है वेंजन और सवर वाले टोपिक में आपका बेड़ा पार राम से हो जाएगा एक भी क्यूशन गलत नहीं हो गएंगा ये मैं दावे के साथ कहा सकता हूँ तो क्या आएगा इसमें option number C आएगा कर उल्ळा यह क्या है अलब पराण दावनी है अलब पराण दावनी पूछी ती आपसे तो option number C इसमें आएगा C बिलकूर सही जवाब है बढ़ते नेक्शन की और आपको उताना है कि निमन में से सगोस अलब पराण है बताइए सगोस अलब पराण कौन से हैं चार ओप्षन आपके सामने सही जवाब क्या होगा इसमें क्या आएगा इसमें तो सही जवाब होगा इसमें आपका option number D आएगा इसमें घय आएगा घय option number D आएगा इसमें घय बिल्कूर सही जवाब है जिसने भी option number sorry option number B आएगा इसमें जिसने भी option number B किया है दय दय दवात वाला दय आएगा option number B, बिल्कूर तया ज़जवाब है बढ़ते नेक्षिन की ओर, आपको बताना है A, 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 E, वरण क्या कहलाते हैं बताईए, A, A, E, वरण वो क्या कहलाते हैं, चारो 율ि आपके सामने बताईए सही जवाब क्या होगा इसमें A, A, E, वरण आपको बताना है अनवर गया होगा वाक्य किस काल को संकेतित करता है चारो अप्षन में से आपको बताना है सही जवाब क्या होगा इसमें गया होगा आप confirm नहीं है कि गया है या नहीं गया है तो option number A बिलकुर सही ज़व आपको बताना है बारत में इस्तिती दूसरी है का बूत काली रूप होगा बताना है चारो option वो आपके सामने हैं बताए सही ज़वाब क्या होगा इसमें बहुत अच्छा ग्यूशन आपके सामने पेश किया गया है आपको बहुत अच्छा जवाब देना इसका जिसने भी option number B किया बिलकुर सही जवाब है भारत में स्थिती दूसरी थी भारत में स्थिती दूसरी थी बिलकुर सही जवाब बढ़ते नेक्सिन के और आपको बताना है इनमें से बावाच्छे से समन्नित वाक्टे है बताइए इनमें से बावस्चे से समन्नित वाक्टे कौन सा है जिसने जिसने भी option number 1 कि ये बिलकुर सही जवाब है सर्दियों में रोज नहीं नहाया जाता बिलकुर सही जवाब option number A बढ़ते नेक्शन के और आपको बताना है इनमें शेव विशेश्चन से बना संग्या सब्द कौन सा है बताईए इनमें विशेश्चन से बना संग्या सब्द कौन सा है तो सही जवाब होगा आपका option number B सुन्दरता आएगा इसमें बिलकुर सही जवाब option number B बढ़ते नेक्शन के और आपको बताना है कुछ और कव वाक्य में और का किस रूप में परियोग हुआ है बताईए कुछ और कव वाक्य में कुछ और काओ इस वाक्य में आपको बताना है और का किस रूप में परियोग हुआ है चार ओप्सन आपके सामने सही जवाब आपको देना है क्या आएगा इसमें तो इसमें आएगा option number B आएगा सर्वनाम आएगा बढ़ते नेक्शन के और आपको बताना है किस वाक्य में सर्वनाम समंदी आशुद्धी है बताए किस वाक्य में सर्वनाम समंदी आशुद्धी है चार ओप्सन आपके सामने है बताए सही जवाब क्या होगा चार ओप्सन में से आपको बताना है सही जवाब क्या होगा सर्वा नाम समंधिया सुधिया आपसे पूछी है तो इसमें आपका सही जवाब होगा option number A वहे मेरे से क्या चाहता है वहे मेरे से क्या चाहता है बिल्कुर सही जवाब option number A आएगा इसमें बर्टे नेक्शन की और आपको बताना है कि निमनी खीत वाक्यों में से अकर्मक किरिया का वाक्य कौन सा है अकर्मक किरिया का वाक्य बताना आपको चार ओप्शन आपको दीख रहे हैं बताये सही जवाब क्या होगा इसमें अकर्मक किरिया का वाक्य आपसे पूछा है सही जवाब होगा option number A लड़की गा रही है बिलकुर सही जवाब है option number A आएगा इसमें बढ़ते नेक्शन के ओर आपको बताना है अभिवंदन से निर्मित विशेशन नहीं है बताए अभिवंदन से निर्मित विशेशन नहीं है चारो option आपकी सामनी है बताए सही जवाब क्या होगा इसमें बहुत अच्छा क्यूशन आपसे पुछा है अभिवंदन से निर्मित विशेशन नहीं है तो इसमें आपका सही जवाब होगा वो होगा आपका option number B अभी वादित आएगा इसमें बिलकुर सही जवाब option number B बढ़ते निर्मित के और आपको बताना है सद्वा सबद का विलोम बताना है बहुत बार रिपेट हुआ है आपको बताना है कि क्या है इसमें सद्वा सबद का विलोम तो सही जवाब क्या होगा इसमें आपका सही जवाब होगा option number D आएगा इसमें सदवा का आएगा विदुआ बिल्कुर सही जवाब आएगा इसमें आपको बताना है तरासदी का विलॉम बताना आपको तरासदी का विलॉम चार ओप्षन आपके सामने बताएगे सही जवाब क्या होगा तो तरास्ती का विलोम बताना था आपको सही जवाब आएगा इसमें उप्शन नमर B, कामदी आएगा इसमें उप्शन नमर B बिल्कुर सही जवाब है बढते नेक्सिन के ओर आपको बताना है गीता अपनी सहले की साधी में गई थी रेखांकित सब्द का प्रियाबाची सब्द नहीं है गीता अपनी सहली की साथी में गई थी रिखांकित सब्द का प्रियावची सब्द नहीं आपको बताना है कौन सा नहीं है चार ओप्सन आपके सामने है चारो में इसे आपको बताना है सही जवाब क्या होगा तो इसमें आएगा सहरी सवद का आप से पूचा है कि प्रयावची नहीं है तो इसमें आएगा कादमरी कादमरी यह वो क्या है इसका प्रयावची नहीं है बाकी क्या है रजनी है शेरंदरी है और सहचारी तीनों ही क्या है सजनी, सेरंदरी और सहचारी तीनों इसके प्रयवाची थे आपको उताना है निर्दन का प्रयवाची सवद नहीं है बताइए निर्दन का प्रयवाची सवद कौन सा नहीं है चार ओप्सन आपके सामने है साइजवाब आपको देना है क्या आएगा इसमे साइजवाब क्या आएगा इसमे option number D आएगा इसमे यह सभी क्या है निर्दर के प्रेवाची है प्रावलम भी भी है द्रिदर भी है गरीब भी है इनमें से कोई नहीं आएगा next चुशन है प्रेवाची बताना है साइजवाब आपको बताना है चार option आपके सामने बताइए साही जवाब क्या होगा इसमे तो प्रावची है वो option number B जिसने किया है पिलकुल गलाँ जवाब है तो इसमें आएगा option number D बाट है, रास्ता है और पंथ है तिनों के तिनों बिल्कुल सही थे बढ़ते नेक्शन के रब आपको बताना है कम किमत आंकना बवार्थ के लिए उप्युक्त मौवरा बताना आपको कम किमत आंकना बवार्थ के लिए उप्युक्त मौवरा बताना है चारा ऊप्सन आपके सामने बताएं सही जवाब क्या होगा इसका तो इसमें आपका सही जवाब होगा उप्सन नंबर B आएका उने पूने करना बिल्कूर सही जवाब है बढ़ते निक्षन क्योब आपको बताना है प्रादिन सपने हूँ शुक ना ही लोकोक्तिक आर्थ बताना आपको प्रादिन सपने हूँ शुक ना ही लोकोक्तिक आर्थ बताना है चार ओप्षन आपके सामने बताईए सही जवाब क्या होगा तो इसमें आपका सही जवाब होगा option नमर डी आएगा इसमें कई पर पूछ अजार काप से खुशन प्राधी इतना में क्या है सुक नहीं मिलता बिल्कुल सही जवाब बढ़ते नेक्शन के और आपको बताना है बिल्ली के बाग से छींका टूटना लोकोकतिक आर्थ क्या है बिल्ली के बाग से शींका टूटना प्पाला लोकोकतिक आर्थ बताना आपको बूखे बजनना होई गोपाला लोखोक्तिगार बताना है चार उप्षन आपके सामने आपको सही जवाब देना बताईए सही जवाब क्या होगा इसमें सही जवाब बताना आपको बताईए क्या होगा इसमें चार उप्षन में से जिसने भी option no.1 किया है बिल्कुल सही जवाब है बुखे रहने से कोई काम नहीं हो सकता बिल्कुल सही जवाब option no.1 आएगा इसमे बढ़ते नेक सुन के और आपको बताना है दिये गए विकलपों में से सुर्द वरतनी वाले सब्द का चुनाव किजिए दिये गए विकलपों में से सुर्द वरतनी वाले सब्द का आपको चुनाव करना है बताए क्या आएगा इसमें चार option में से आपको बताना है क्या आएगा इसमें चार option आपके सामने है तो जिसने भी option no.1 में C किया है बिल्कुल सही जवाब है सुद्वर्तनी है आजीवी का option number C बिलकूर सही जवाब था next question क्या है आपको बताना है दिये गए विकलपों में से सुद्वर्तनी वाले सब्द का सुनाव गरना है बताए सुद्वर्तनी वाले सब्द कौन साइन में से 4 option आपके सामने है तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा वो होगा option number A गणमानने आएगा इसमें option number A बिलकूर सही जवाब 36 नमर क्यूशन में फिर आपको सुद्वर्तनी वाला सब्द बताना आपको बताए सुद्वर्तनी वाला सब्द बताना आपको 36 नमर क्यूशन में क्या आएगा तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा वो होगा आपका ओप्सन नमर बी आएगा इसमें बी बिल्कुर सही जवाब है मत्से इंदर मटते नेक्शन के और आपको फिर बताना है सदान आनंद का बाओ कहलाता है क्या आएगा इसमें जिसने भी ऑप्सन नमर इसमें बी किया था परसंता आएगा परसंता आएगा इसमें ऑप्सन नमर बी बिल्कुर सही जवाब है बढ़ते नेक्शन के और आपको बताना है किस कर्मांक में सभी प्रियावाची सब्द सही है यह बताना आपको सही नहीं है कौन सा नहीं है वो आपको बताना है तो इसमें आपका सही जवाब क्या होगा इसमें मेरे को थोड़ा डाउट लग रहा है एक बर आप बताना इसमें सही जवाब क्या होगा वैसे तो इसमें ओप्सन नमबर भी दे रखा है तो इसमें सही है तो रुदिर रक्त लवू होना चाहिए वैसे इसकी according option number A आएगा या फिर B आएगा एक पर आपको यह बताना है comment box में बढ़ते हैं sorry इसमें इन्होंने option number D दे रखा है option number D दे रखा है और मेरे को यह लग रहा है एक पर चेक करके आप बताना कि सही जवाब क्या होगा इसमें next question कि आपको बताना है हाती का प्रियाची सबद नहीं है बताएए हाती का प्रियाची सबद नहीं है कौन सा नहीं है बताना आ ऊपको चार option आपके सामने है और सही जवाब सा मन क्या होगा इसमें 86 और चार प्रियाची सबद नहीं है। पिख देगल जोगे जिस ने भी ब्याकण के चारलीश क्यूलिशन जो मैंने आपको आखो आज की нет पर पर में करवाए हैं अब आपका काम आपको पताई है इन 40 में से आपके कितिन नंबर आए आपको ये बताना है आपको ये वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर जूरूर क्या गरो अगर आपके नहीं हो तो तेना को सबस्क्राइब कर लो अधान जरूर क्या दाएगा तो हाथ की क्लास में बस इतना ही मिलते ने क्लास में जय इन जय बार धन्यवाद